Hello everyone, welcome to my channel Yash Trending Fashion में।
गाइस आज आप बनाना सीखेंगे लेडीज़ पेंट प्लाजो। मेरा ये फैब्रिक ढाई मीटर है, क्योंकि सूट में सलवार के लिए मोस्टली कपड़ा ढाई मीटर ही आता है, बट आप फोर्टी या फोर्टी टू लेंथ का पेंट प्लाजो सवा दो मीटर में आसानी से बना सकते हैं। और थर्टी सिक्स थर्टी सेवन का तो आप ढाई मीटर दो मीटर में फैब्रिक दो मीटर फैब्रिक में भी बना सकते हैं। चलिए सबसे पहले हम नाप देख लेते हैं। हमारा नाप है, लेंथ है हमारी फोर्टी टू, हिप है फोर्टी फोर, नी राउंड है ट्वेंटी, बॉटम है सिक्सटीन। गाइज अगर मेरा ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और सब्सक्राइब करें। आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए गाइज, हमने कपड़े को डबल फोल्ड करके लिया है और इसको लंबाई में फोल्ड किया है। अब हम ऊपर से एक सीधी लाइन खींच देंगे इसको बराबर करने के लिए। और गाइज अब हम निशान लगाएंगे हम अपना थाई के हिसाब से, जो कि हमारी फोर्टीन पॉइंट फाइव है। यहाँ पे हम निशान लगा देंगे। गाइज हमने यहाँ से हिप के हिसाब से नहीं लगाना, थाई के हिसाब से लगाना है। और ऊपर से हम इलास्टिक डालने के लिए जो फोल्ड करते हैं उसके लिए एक्स्ट्रा दो इंच पर निशान लगाएंगे और यहाँ पर लाइन खींच देंगे। इसके बाद हम अपनी लंबाई का निशान लगाएंगे जो कि हमारी फोर्टी टू इंच है। ऐसे निशान लगा देंगे। ऐसे निशान लगा लेंगे हम लंबाई का और नीचे से लाइन खींच देंगे। अब गाइस नीचे से भी हम बॉटम नीचे से जो मोड़ते हैं उसके लिए दो इंच एक्स्ट्रा पर निशान लगा के ऐसे लाइन खींच देंगे, क्योंकि हमें नीचे से भी मोड़ना होता है।
और गाइस अब ऊपर से हमने बारह इंच आसन के लिए छोड़कर यहाँ पर ये फोर्टीन पॉइंट फाइव जो थाई के लिए हमने नाप लिया था ऊपर, यहाँ से भी इतना ही लेंगे और लाइन खींच देंगे। ये देखिए हमने बारह इंच छोड़ा है ऊपर से स्क्रोच एरिया के लिए। यहाँ पे भी हम लाइन खींच देंगे। ये हमारा बॉक्स तैयार हो गया है बारह बारह इंच का। ये देखिए यहाँ से भी हम बारह है हमारा और यहाँ से भी हमारा बारह ही है। और अब हम यहाँ से आसन की गोलाई दे देंगे। और अब हम बीच का पॉइंट निकालेंगे। टैप को ऐसे रख के और इसको बीच से मोड़ देंगे। जो बीच में पॉइंट आएगा हम वहाँ पे मार्क कर लेंगे। ये हमारा बीच का पॉइंट निकल गया है और इसको इतना ही नाप कर हम ऊपर और नीचे निशान ला लेंगे। ये हमारा बीच का पॉइंट निकल गया है और अब हम यहाँ पे लाइन खींच डालेंगे। आपको ऊपर तक लाइन खींचना है तो खींच सकते हैं, हम इसे रहने देते हैं क्योंकि इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। अब हम नीचे का मोरी का निशान लगाएंगे। लाइन के फोर इंच इधर लेना है हमें, फोर इंच इधर, क्योंकि हमारा टोटल आठ इंच है। जैसे सिक्सटीन था हमारा और सिक्सटीन का हाफ एट होता है और एट का हाफ फोर होता है, इसलिए हमने फोर इधर और फोर इधर टोटल एट इंच पर निशान लगाया है। इसके बाद हम सेप पट्टी से इसको सेप दे देंगे, ऐसे मिला देंगे और यहाँ पे लाइन खींच देंगे ऐसे। और अब हम पट्टी को ऐसे इधर पल पलट देंगे, यूँ करके इधर साइड लगाना है हमें। यहाँ से जहाँ से हमने फोर इंच का लिया था इसी निशान से हमें ऊपर तक मिलाना है। ऐसे यहाँ से भी हम शेप दे देंगे।
ये देखिए गाइस, हमारा ये फ्रंट साइड का पल्ला जो है वो तैयार हो चुका है निशान लगा के। और
अब हम इसको कट कर लेंगे।
अब हम बैक साइड का निशान लगाएंगे। हम इसको इसके ऊपर अच्छे से रख लेंगे और हमने ये थोड़ा एक्स्ट्रा लेना है और ऊपर से हम ढाई ढाई इंच पर निशान लगाएंगे। ऊपर से हमने ये ढाई इंच एक्स्ट्रा ही लेना है। ये देखिए ढाई इंच ही एक्स्ट्रा लिया है हमने और ऐसे भी हमने ढाई इंच एक्स्ट्रा लेना है। बैक साइड का जो मार्जिन है हमने ये इसी साइड देना है, आसन की साइड एक्स्ट्रा मार्जिन ढाई ढाई इंच का ऊपर से देना है, ढाई ढाई इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन ऐसे। अब हम इस पे ऐसे लाइन खींच लेंगे। ये हमारा ढाई ढाई इंच पर एक्स्ट्रा मार्जिन लग चुका है और नीचे से हमें सिर्फ दो इंच एक्स्ट्रा लेना है। दो दो इंच पर हम ऐसे मार्क कर देंगे और हम इसको ऐसे मिला देंगे। अब हम ऊपर से निशान लगाएंगे। हमने ये तिरछा निशान लगाना है और ये इसलिए लेते हैं कि बैठने में पीछे से खींचे ना, तो निशान लगा देंगे।
और गाइस इस साइड हमें कोई चेंजमेंट नहीं करना है, कोई एक्स्ट्रा मार्जिन नहीं लेना है। हमने सिर्फ आसन की साइड ही एक्स्ट्रा मार्जिन लेना है, इस साइड में हमें कोई मार्जिन नहीं लेना है। सेम इसी निशान से हम कट कर देंगे, इसी निशान से। ये देखिए गाइस, हमारा पेंट प्लाजो पूरा कट के रेडी हो गया है और हमने ये जेब कट किया है। और ये पॉकेट कैसे कट करते हैं, कैसे लगाते हैं, इस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से देख सकते हैं। बहुत ही इजी तरीका है।
अब हम अपने पेंट प्लाजो की सिलाई करते हैं। ये हमारा फ्रंट साइड का जो cutting किया था वो है। इसको हम यूं का यूं यहाँ से सिलाई कर लेंगे। पहले सबसे पहले आसन जोड़ लेंगे ऐसे, और उसके बाद ये बैक वाला है, इसको भी यूं का यूं हम सिलाई कर लेंगे आसन को। सबसे पहले हम आसन सिलाई कर लेते हैं। ऐसे हम इसकी पूरी यहाँ नीचे तक सिलाई कर लेंगे। अब हमने जो ये आसन सिलाई किया है इसको हम अच्छे से मोड़ लेंगे ऐसे, इसको ऐसे अच्छे से पक्का कर लेंगे। ये देखिए हमने ये फ्रंट वाला अच्छे से जोड़ लिया है, बीच में से भी अच्छे से सिलाई लगा लिया है। ये देखिए ऐसे ही हम बैक वाला जोड़ लेंगे सेम। ये देखिए गाइस, हमने ये आसन जोड़ लिया है, दोनों का दोनों का आसन जुड़ गया है। और अब हम दोनों ये बैक और फ्रंट और बैक दोनों को जोड़ेंगे। इससे पहले हम यहाँ पे पॉकेट लगाएंगे और बाद हम इन साइडों को सिलाई कर देंगे नीचे तक। ये देखिए गाइस, हमने ये पॉकेट लगा ली है अच्छे से, और यहाँ पे हमने किनारे किनारे एक सिलाई भी लगा ली है पूरे में।
ऐसे नीचे तक लगा लिया है साइड वाला सिलाई। सेम ऐसे ही हम दूसरी साइड भी लगा लेंगे ऐसे करके, यहाँ पॉकेट लगा के। और आपको अगर पॉकेट दोनों तरफ लगाना है तो दोनों तरफ लगा सकते हैं, हम एक ही तरफ लगाएंगे और साइड से सिलाई लगा के इसको पूरा कर देंगे। ये दोनों साइडें जोड़ ली हैं और अब हम बीच वाली सिलाई लगाएंगे, ये वाली। देखिए गाइस, हमने बीच वाली सिलाई लगा ली है पूरे में बीचों बीच। और अब हम इसको नीचे से फोल्ड करेंगे, ये वाला ऐसे पकड़ेंगे इसको और इसको ऐसे पलट देंगे। इसको बिल्कुल अच्छे से बराबर करेंगे, ऐसे बराबर करेंगे और इसको हम यहाँ से ऐसे फोल्ड कर देंगे, ऐसे पूरे में ऐसे अच्छे से फोल्ड करके यहाँ से सिलाई लगा लेंगे। देखिए गाइस, हमने नीचे से मोड़ लिया है अच्छे से दोनों को, पूरा कंप्लीट हमारा हो गया है ये। और अब बस ऊपर से हमें इलास्टिक डालना है, इसमें इलास्टिक ऐड करना है। और इलास्टिक कैसे ऐड करते हैं, लगाते हैं, इसका बहुत ही इजी मेथड मैंने बताया हुआ है और उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से देख सकते हैं। ये गाइस, हमारा पेंट प्लाजो बन के पूरा रेडी हो चुका है। इसमें देखिए ये इलास्टिक कितना अच्छे से डला है और ये पॉकेट लगाया है, पूरा रेडी हो गया है ये।
प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching my video. Take care, bye bye.